दोस्तों, कैसे हो? मैं कौसिक व्यास, कॉर्पोरेट कंसल्टन्ट, मोटिविस्टर स्पीकर, एजुकेस्टनालिस्ट, आज सुब अउसर के उपर बहुत बढ़िया टॉपिक लेके आया हूँ कि जब आपको सफल होना है, तो जिन्दगी में दुसरों से प्रबावीत होके, जो काम करोगे, कभी सफल नहीं होगे साथियों, जब आपको इमानदारी से कोई ने कोई काम करना है, तो सफलता मिलेगी थोड़ी लेट मिलेगी, मगर अच्छे तरीके से मिलेगी और जब आपको तरक्की करना है, तो हर एक चीज में समय देना होगा और आप जानते हो, कि कितने लोग ऐसा बोलते है, कि खालियात आये थे, खालियात जाएंगे साथियों मैं आपको बता दू, कि खालियात आये है, मगर हमें दुनिया का देश का रोण चुकाना है मैं आपको बता दू, क्या अब्दुलकलाम खालियात गये थे, पिवेकानन खालियात गये थे, डॉक्टर आबेड कर खालियात गये थे, नहीं तो हमें ऐसा कुछ करके जाना है, सिद्धान्त लिखके रपो, कि जाने के बाद दुनिया याद करेगी और मैं आपको बता दू, कि कितने एंटर्पेनियोर और बिजनेसमेन में एक डेलिमा होता है प्लानिंग का दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, कि कितने लोग छे महिने से प्लानिंग कर रहे है मगर ओ प्लानिंग सक्सेस नहीं होता इसमें बादाय होगी कुछ न कुछ प्लानिंग में गरबड़ी आएगी सो आज मैं आपको बता रहा हूँ, कि ज़्यादा सोचना, ज़्यादा प्लानिंग करना वो माइने नहीं रखता मगर एक बार आप स्टार्ट करोगे, तो आपका एक्स्पीरियन्स किना जाएगा दूसरें से आप आगे रहोगे और जब जब आपको एक्स्पीरियन्स होगा, हाँ, उसके साथ कितनी बार ठोकरे भी आएगी जब तक पत्थर पे चोट नहीं लगती, तब तक वो मुरत नहीं बनती ऐसे जब कोई न कोई काम करते हो, तो सफलता के पहले आपको निसफलता भी आ सकती है चोट भी लग सकती है साथियों कोई भी फिल्म में अच्छा रोल ओही कलाकार को अदाकार को दिया जाता है जो उसके काबिल होता है ऐसे हम भी इस्वर ने हमें जो यूनीक बनाया उसने सफिशन टाइम लिया है हमें बनाने के लिए और जब इस्वर आपको कोई न कोई टैलेंट देते है तो उसका यूज आपको करना है मगर हम क्या करते है कि जब उपर वाला खुसी देता है तो थैंक्यू बोलना बूल जाते है और जब आपके उपर दूखाता है तो बोलते हो कि भगवार ये क्या कर डाला ऐसा मत करो अपनी जो भी खाबेलियत है उसको बरकरार रखो काम करो और आगे बढ़ो आपको कोई न कोई जिम्मेदारी जब कोई देता है तो आपको टेस्ट करके ही देता है दुकानवाला जब कोई भी आइटेम आपको देता है कोई बर्तन देता है तो पटक पटक के दिखाता है के सही है हम भी कुछ न कुछ खरीदने जाते है तो चार बार पांच बार उसका टेस्ट करते है तो साथियों मैं आपको दुसरा सिद्धांत बता दूँ अक्कल बदाम खाने से नहीं आएगी मगर ठोकर खाने से आएगी याने के ठोकर से सिखोगे ओ पूरी जिन्दगी में सफलता मिलेगी बड़े लोगों की जिन्दगी में मुसीबते आई है और उसके बाद ही उन लोगों ने तरक्की किया है तो साथियों, यंस्तर्स, बिजनेस्मेन, एंटर्पेनियोर जो स्टार्ट अप करने वाले हैं सभी को मैं बताने जा रहा हूं कि आज का ए विडियो में डिसीजन आपका होना चाहिए दुसरे के डिसीजन के उपर कभी नहीं चलना दुसरों से प्रभावित होके कोई काम नहीं करना जब आगे बढ़ना है अपनी टैलेंट का यूज करो अपने नौलेज का यूज करो ठोकर आएगी इस में से सिखो और सफल रहो तो आज का ए विडियो साथियों आपको अच्छा लगा है तो शेर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो और हाँ ऐसे ही नए नए टॉपिक के विडियो सुनने के लिए देखने के लिए बेल आइकान उसको डबाओ थैंक्स अलोट धन्यवाद